नमस्कार अब क्लासिट स्मेथ एंसियाटिक के बुक का एकसरसाइज 2.1 होल नंबर का कम्प्लीट करते हैं इसमें सबसे पहला क्या है कोस्टन से पहले एक मैं वो दे दूं कि इसमें नेचुरल नंबर होल नंबर और इंटीजर्स ये तीनों क्या है उसको मैं पहले ही वीडियो में बना चुका हूँ कि नेचुरल नंबर क्या है, होल नंबर क्या है और इंटीजर्स क्या है फिर भी एक मैं सामाने बतायता हूँ कि नेचुरल नंबर वो है जो 1 से सुरू होता है वन से पहले नहीं, वन से शुरू होगा, और वो counting होता होता, infinity तक जाएगा, वो होता है, natural number, whole number क्या होता है, वो जो सुन्य से, zero से चालो होगा, और यह सारे countings number होते हैं, तो countings number जो है, वो कहां तक जाएँगे, infinite, infinite तक जितने भी numbers हैं, वो सभी के सभी whole number आएँगे, वैसे integers में क्या होता है, कि zero भी होगा, positive के सारे numbers होगे, और negative के भी सारे numbers होगे, वो होते हैं, integers, तो natural number, whole number, integers, और मैं एक अच्छे से वीडियो भी बना चुका हूँ, उसको आप अच्छे से देख लिजाएगा, वो है, exercise 2.1 का सबसे पहला question देखते है, write the next 3 natural number after 10999, 1099 के बाद का next का 3 natural number हमको बताना है, तो बस counting, आगे का counting ही लिखना है, तो, क्या लिखेंगे हम, कि next 3 number, next solution, next 3 number, next 3 natural number लिखना पड़ेगा स्वाने, next 3, question natural लिखेंगे हैं से हम, natural लिखेंगे, next 3 natural number, numbers after 10999, 10999, is, क्या क्या होगा, 11000, 999 के बाद 1000 होता है, इसलिए, यह 1000 हो गया है, यानि 11000 हो गया, उसके बाद, 11000, और 11000, यदि किसी को problem आ रहा है, तो आप एक काम ये भी कर सकते हैं, कि 10999 में, 1 को plus कर सकते हैं, तो plus करने के बाद आ जाएगा, 11000, आ जाएगा, वो rough में आप कर लिजेगा, वैसे ही, इसमें 1 को plus करेंगे, तो यह आ जाएगा, इसमें plus करेंगे 1 को, तो यह आ जाएगा, ठीक है, तो यह हो गिया, दूसरा question क्या है? Write the three whole number, अभी हमको whole number बढ़ाता है, बताना है, whole number और nature number कुछ फर्क है नहीं, बस यह है कि 0 इसमें आता है, उसमें 0 नहीं आता है, तो ज्यादा कोई फर्क नहीं है, और digit हमारा बढ़ा है, इसके बाद का जो value है, वो बताना है, तो write the three whole number occurring just after one zero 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 one, यहनी ten thousand one, the whole number, तो answer solution क्या होगा? whole number, whole number, sorry, just before है न, whole number, just before one zero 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 one will be, will be, क्या होगा? one zero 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 nine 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 and nine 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 eight, ओके, value, यदि आपको value निकालने में problem आ रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, just before दिया हुआ है, यहनी कि हमको minus करना है, one zero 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 one में one को minus कीजिए, कितना आ गया? one zero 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 zero, ओके, वैसे ही, वापस यह ten thousand आ है, अब इससे एक minus करेंगे, one zero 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 zero, में one को minus कर दिजिए, इतना हो जाएगा? nine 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 nine, ऐसा करके आप easily निकाल सकते हैं, ओके, तो यह होगी आपका answer. अच्छा, थर्ड क्या है? थर्ड क्या है? वीच है?